आज भाजपा के लोग अयोध्या के लोगों को शैतान कह रहे, गद्दार कह रहे, हिंदुओं को पता नहीं क्या क्या कह रहे। अरे हिंदू क्या बीजेपी के बाप की ठेकेदारी है कि बीजेपी को ही वोट देगा? है? अब बीजेपी से जुड़े लोगों का ही फिल्म देखेगा? ये kangana ranaut को एक थप्पड़ नहीं दस थप्पड़ मारना चाहिए। शहीदों का अपमान किया, क्रांतिकारियों का अपमान किया, देश के किसानों को भला बुरा कहा, तो वो खून जो नहीं खौला समझो वो पानी है।
कह रहे हैं
धन्य है वह भारत माँ की बेटी जिसने करारा तमाचा दिया।
कुलविंदर कौर।
बिल्कुल धन्य है वो बेटी।
हम्म।
और पूरे देश के
सटीक खबरों का सीधा असर। आप देख रहे हैं N C R समाचार, खबर भी असर भी।
पंकज जी, क्या लगता है जिस तरीके से kangana ranaut को कल थप्पड़ मारा?
क्यों मारा आप बताओ, क्यों मारा
हम्म हम्म हम्म
आप ये बताओ। भगवान श्री कृष्ण ने साफ संदेश दिया है कि कोई महिला
हम्म
स्तनपान की जगह विषपान कराए तो उसका वध करना जरूरी है।
हम्म हम्म
ठीक उसी तरीके से C I S F की महिला अधिकारी ने जो किया, क्यों किया, ये सवाल उठता है। ये वही kangana ranaut है जो कहती है हमारा फिल्म नहीं देखता वो देश का गद्दार है।
राष्ट्रवादी महिला है।
भाई राष्ट्रवादी भाजपा के लिए है, पूरे देश के लिए थोड़े है।
हम्म हम्म
देश, अरे भाई सुन ही नहीं रहे ना, यही तो बात है।
फिल्म थी ना वो।
आप एक बात बताइए, आज भाजपा के लोग अयोध्या के लोगों को शैतान कह रहे, गद्दार कह रहे, हिंदुओं को पता नहीं क्या क्या कह रहे। अरे हिंदू क्या बीजेपी के बाप की ठेकेदारी है कि बीजेपी को ही वोट देगा? है? अब बीजेपी से जुड़े लोगों का ही फिल्म देखेगा? ये kangana ranaut को एक थप्पड़ नहीं दस थप्पड़ मारना चाहिए।
हिंसा भड़का रहे हैं आप ऐसे बोलकर, हिंसा भड़का रहे हैं ऐसे कहकर।
और नहीं, कोई हिंसा नहीं है। सुनिए, जैसे को तैसा।
हाँ हाँ
आप उस समय कहाँ थी जब देश के किसानों को वो कह रही थी कि सौ सौ रुपया लेने के लिए, बिरयानी खाने के लिए, खाना खाने के लिए आई हुई है क्या?
हाँ, तो kangana ranaut ने भी तो ये भी तो कहा है दो हज़ार चौदह के बाद देश को आजादी मिली, सही कहा है ना?
अच्छा, आप भी पापा की परी हैं।
हाँ।
दो हज़ार चौदह से पहले देश आजाद नहीं हुआ।
हम्म हम्म
भगत सिंह भगत सिंह की जो फांसी के फंदे पर झूल के आए वो आपके लिए मनोरंजन है।
हम्म
वाह, कमाल करते हैं आप पत्रकार भैया। अरे भैया, आप महात्मा गांधी को भूल गए।
सांसद को थप्पड़ मारना कहाँ तक सही है? एक सांसद को थप्पड़ मारना कहाँ तक सही है?
आपने रामायण और गीता नहीं देखी?
जीत गई है kangana ranaut.
आपने रामायण और गीता नहीं देखी?
हाँ, हमने देखी है, हमने देखी है।
देखी या नहीं देखी? गीता में भगवान श्री कृष्ण ने कुरुक्षेत्र से जब गीता का पाठ पढ़ाया, उन्होंने क्या कहा?
हाँ। हम्म हम्म
लड़ाई के मैदान में कोई चाचा नहीं, कोई ताऊ नहीं, कोई बड़ा अधिकारी नहीं होता, कोई गुरु नहीं होता।
हम्म हाँ हम्म हाँ
आपको पता है, अगर
हम्म
ठीक उसी तरीके से जब kangana ranaut ने देश के शहीदों का अपमान किया, क्रांतिकारियों का अपमान किया, देश के किसानों को भला बुरा कहा, तो वो खून जो नहीं खौला समझो वो पानी है।
हम्म। कह रही है
धन्य है हुआ भारत माँ की बेटी जिसने करारा तमाचा दिया।
कुलविंदर कौर।
बिल्कुल धन्य है वो बेटी।
हम्म।
और पूरे देश के लोगों को
हाँ।
कुलविंदर कौर जैसी बेटियों को सम्मान करना चाहिए। वो असल में झांसी की रानी है, वो पंजाब की रानी है।
दस लाख रुपए मिल चुके हैं, ऐसे तो कोई भी किसी को थप्पड़ मारते दस लाख रुपए मिल जाए।
अरे फिर सुनी नहीं रहे। अच्छा, आप उस समय ना, नागिन डांस नहीं कर रहे थे जब केजरीवाल को थप्पड़ मारा गया, जब मनो कन्हैया कुमार को मारा गया। गजब का अंधभक्ति है भैया। अरे भैया क्या खाते हो, गोबर को च्यवनप्राश समझ कर खाते हो?
जो आप खाते वही खाते, हम तो रोटी खाते हैं।
अरे नहीं, रोटी खाते तो आपको मलाल होता, तब आप सवाल पूछते कि केजरीवाल पर कैसे चप्पल बरसाया गया।
हाँ। तब भी सवाल पूछा और सवाल आप।
नहीं पूछा। आप पत्रकारों ने एक डिबेट शो नहीं चलाया, आपने कभी kangana ranaut से नहीं पूछा कि देश के किसान बिकाऊ नहीं है।
हाँ।
जो किसान पूरे देश का ही नहीं पूरे विश्व का पेट भरता है वो सौ रुपए के लिए वहां नहीं जा सकता।
न्यूज प्लेटफॉर्म पर सारे सवाल पूछे गए,
किसान वो है। अरे सुनी नहीं, लुलु लुलु नहीं करो, सुनो पहले बात।
सवाल के जवाब नहीं है पंकज।
एक किसान की मजदूरी समझ रहे हैं आप?
हम्म।
एक किसान की मजदूरी समझ रहे?
हाँ।
जब मोदी सरकार की देने की औकात नहीं तो kangana ranaut और आप जैसे अंधभक्त पत्रकारों की क्या होगी बताओ?
हाँ। kangana ranaut कह रही है मुझे और ज्यादा सुरक्षा मिलनी चाहिए। अब कोई भी थप्पड़ मार देगा क्या?
काहे की सुरक्षा तो पहले ही से दिया हुआ है। अरे सुरक्षा तो मोदी जी ने पहले ही दे रखा है, काहे की सुरक्षा?
हम्म। हम्म। और ज्यादा मिले।
माने और उनके उनको उनके आइकॉन को मानते हुए और लोग कम कपड़े पहने, शराब पिए, महिलाएं खराब हो, इसीलिए और किसानों को गाली दें और देश के क्रांतिकारियों को गाली दें।
अब तो आप सारी महिलाओं पे सवाल उठा रहे हैं, कपड़े पहनने पर सवाल उठा रहे हैं, भारत में रहते हैं, आजादी है।
फिर सवाल सुन लीजिए, भारतीय सभ्यता और संस्कृति के हिसाब से पूरी आजादी है, स्त्री और पुरुष दोनों को समानता का अधिकार आज से नहीं है, वो सनातन परंपरा की देन है।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ।
त्रेता द्वापर सब सतयुग सब में रहा है।
हाँ।
तो यही तो
सुरक्षाकर्मी ऐसा करेंगे तो फिर किस पे भरोसा होगा?
है।
अगर सुरक्षा कर्मी ही ऐसा करेंगे तो।
और एक अभिनेत्री, एक सांसद अगर किसानों को ऐसा कहेंगी तो क्या होगा बताओ?
हाँ। हम्म।
सचिव वैद गुरु तीनों जो प्रिय बोल रही बयास, राजधर्म तन तीनी कर होई बेगही नाश।
हम्म।
जब एक सेलिब्रिटी देश के शहीदों का अपमान करती है, जब एक सेलिब्रिटी देश के किसानों को भूखा नंगा कहती है, जब एक सेलिब्रिटी जब देश के लोगों को गद्दार कहती है, शैतान कहती है, तो वैसे लोगों को प्रभु श्री राम कहते हैं, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि उसके अनुरूप उसको सजा मिलनी चाहिए। आपको पता है शिशुपाल की एक सौ गलती भगवान श्री कृष्ण ने माफ करी थी। क्यों करी थी? कि ये सुधर जाए। सौ गलती तक माफ करी, लेकिन लास्ट में जब शिशुपाल नहीं सुधरा तो प्रभु श्री कृष्ण ने सुदर्शन चक्र निकाला और शिशुपाल का वध किया।
kangana ranaut राष्ट्रवादी ऐसी।
सुनिए नारा, सुन तो लीजिए, सुन ही नहीं रहे।
हाँ।
सोचिए, kangana ranaut लगातार बदनाम करती रही, हमारे देश के शहीदों का, क्रांतिकारियों का, देश की आजादी का।
हाँ। हाँ। देश हित में बोलती है, देश हित में बोलती है कंगना रनावत।
अच्छा, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर कौन है?
हम्म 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 मुझे पता है, आप बताएं।
कौन है बता दीजिए, कौन है फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर? अरे नहीं पता है ना, बता दीजिए।
मुझे पता है जवाहरलाल नेहरू है, मुझे पता है, आप बताएं।
है तब वो तो कह रही थी सुभाष चंद्र बोस हैं।
हाँ।
और अरे अरे भाई, देश आजाद कब हुआ? ए बताओ ना, ए तोतले, ए अरे दो हजार।
असली आजादी मिली दो हजार चौदह
असली आजादी तो चौदह में ही मिली है, कंगना ने कहा है।
अच्छा, अटल बिहारी वाजपेयी जो जो झंडा फहराए थे लाल किला से,
मोदी जी
हाँ,
गुलाम भारत में फहराए थे, हैं? गुलाम भारत में फहराए थे।
कंगना रनावत ने तो कहा है ना।
अरे मैं पूछ रहा हूँ, भारत में इतने प्रधानमंत्री हुए, देश उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ, छब्बीस सौ लोग उम्र कैद की सजा काटी, दो सौ इक्कीस लोगों ने फांसी के फंदे को चूमा, अन्ना जाने अनगिनत कितने लोग थे जिनको काला पानी की सजा दी गई, जिनको मॉरिशस, सुरीनाम, फिजी के टापुओं पर छोड़ दिया गया।
हाँ। हाँ। हाँ,
आपको पता ही नहीं है, आजादी कोई खेल खेल में मिली है, आजादी लड़ने से मिली है। आज है?
भीख में मिली थी वो।
भीख में मिली है कंगना रनावत कह रही भीख में मिली आजादी, आजादी नहीं होती।
आप लोगों का कुछ भी नहीं हो सकता।
जवाब नहीं है आपके पास।
सत्ता के दलाली में इतने मशगूल हो गए। अरे वो तेरह साल का बच्चा खुदीराम बोस बिहार में गोरे अंग्रेजों के असेंबली में बम फेंका था।
हाँ।
भगत सिंह जिसके आज भी रस्सी मिलेंगे आपको, वो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जिस समय ये आर एस एस और भाजपा वाले लोगों को चड्डी पहनने की औकात नहीं थी, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी विदेश में पढ़ते थे।
हाँ,
आपको पता है उन्होंने अपना कोट पैंट त्याग दिया, एक लाठी एक धोती में गोरे अंग्रेजों की चूल में चूल हिला दी। उस राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को प्रधानमंत्री,
योगी जी, पंकज जी, योगी जी फैन है कंगना रनावत के, आप उनकी बुराई क्यों कर रहे हैं कंगना रनावत की? क्या बात।
अब प्रधानमंत्री को क्या पसंद है, क्या जिक्र कर रहे थे, तो हम क्या कह सकते हैं भैया, अपनी अपनी पसंद है।
हम्म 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 हम्म
हमें भगत सिंह पसंद है, हमें राष्ट्रपिता महात्मा गांधी पसंद है, उनको सावरकर पसंद है, उनको गोडसे पसंद है, उनको हेडगेवार पसंद है, तो हम क्या कर सकते हैं।
तो कंगना रनावत की आलोचना तो नहीं करें, कंगना रनावत की आलोचना तो नहीं कर सकते आप।
kangana ranaut जैसी
संस्कारी महिला, राष्ट्रवादी महिला।
असंस्कारी जो राष्ट्र का अपमान करने वाली को एक थप्पड़ नहीं सौ थप्पड़ मारने चाहिए।
हाँ,
कंगना बोल रही पंजाब में आतंकवादी भर आतंकवादी घटना।
और
आतंकवादी भर गए, कंगना रनावत कह रही है।
कौन? भाजपाइयों को नहीं पता है, जिन छब्बीस सौ लोगों ने उम्र कैद की सजा काटी थी, इक्कीस सौ लोग सिख कम्युनिटी के थे।
हाँ। हाँ।
आज ये हमारे माथे पर तिलक देखते हैं ना, ये हमारे गुरुओं की निशानी है, पंजाबी समाज की निशानी है, जो हम अपने माथे पर तिलक लगाते हैं।
हाँ। हाँ,
आज ये हिंदू धर्म ही नहीं होती, सनातन परंपरा नहीं होता।
बात हो गई। हाँ।
जब गुरु गोविंद सिंह जी ने क्या कहा था, फिर आज भी धर्म की रक्षा,
हाँ, हम्म। हाँ।
कंगना बोली चिंता की बात है।
देश की रक्षा, मानवता की रक्षा।
kangana ranaut ने कहा ये चिंता की बात है।
kangana ranaut तो पहले मंडी में जाकर गुरुद्वारे जैसी एक व्यवस्था कर लें।
हाँ।
फिल्म सेलिब्रिटी हैं, उनके पास तो पैसे की कमी नहीं है।
अरे जीती है मंडी से,
अरे सिखों के पैर के धूली के बरोबर कर पाएंगे क्या?
पार्लियामेंट में बैठेंगी आप?
दिल्ली के सोलह, सुन लो, दिल्ली के सोलह गुरुद्वारों में भंडारे की व्यवस्था है।
हाँ।
पूरे देश के लोगों को एम आर आई की सुविधा है बंगला साहब गुरुद्वारा में, दवाइयों की सुविधा है, स्कूल की सुविधा है, डायलिसिस की सुविधा है। अरे सिख कम्युनिटी का तो एक अंश भी नहीं आप चुकता कर सकते।
पार्लियामेंट में बैठेंगी kangana ranaut अब?
वो चाहे चंद्रमा पर जाके बैठ जाएं, लेकिन सूरज को नहीं झुठला सकती।
हम्म। हम्म।
पंजाबी समाज,
हम्म।
मैं पंजाबी समाज को अपना आदर्श मानता हूं।
हम्म।
आज अगर कोई भी व्यक्ति अगर धर्म को मानता है तो वह है पंजाबी समाज।
हम्म। हम्म।
काश अगर हमारे देश का हर धर्म के लोग, हिंदू मुसलमान सब लोग सिख कम्युनिटी की तरह अपने अपने धर्म स्थानों में गुरुद्वारों जैसी व्यवस्था करते तो न ही हमारे देश में कोई भूखा होता, न कोई बीमार होता, न किसी को तकलीफ होती।
हम्म।